What 99% people don't do. ऐसा क्या है जो इस दुनिया के 99% लोग नहीं करते हैं? 99% लोग अपने माइंड का यूज़ नहीं करते हैं, मतलब उतना यूज़ नहीं करते हैं, रोटी खा लिया, कपड़े पहन लिया, नौकरी कराए, इतना ही करते हैं, इससे ज़्यादा नहीं करते हैं। लेकिन दिमाग जो है वही हमारी लिमिट्स को डिसाइड करता है। तो इस दिमाग को ही खोल देना है, पैराशूट की तरह ओपन कर देना है। पैराशूट अगर बंद है तो क्या आप उड़ पाएंगे? आप तो गिर जाएंगे, किसी काम का नहीं है। लेकिन अगर पैराशूट खुला है तो आप उड़ सकते हैं कितनी भी ऊंचाई पर। इसी तरीके से जब आपका दिमाग खुला होता है तो आप ऊंचा उड़ सकते हैं, मतलब अपने सपनों तक पहुंच सकते हैं। तो इस दिमाग को ज़रा काबू करना सीख लीजिए। और दुनिया के 1% लोग ऐसे हैं जिन्होंने इस दिमाग की शक्तियों को समझ लिया है, इस पर काबू कर लिया है, कंट्रोल कर लिया है और इसकी पावर्स को हार्नेस करना शुरू कर दिया है। और 99% लोगों को अभी ये पता भी नहीं है। क्या आप हनुमान जी के बारे में जानते हैं? हनुमान जी क्या हैं? हनुमान जी आपका सबकॉन्शियस माइंड है जो आज भी मौजूद है आपके साथ और जो आपके बारे में हर चीज़ जानते हैं, और उनकी पावर्स उनको याद दिलाई गई थी और हमारे सबकॉन्शियस माइंड की पावर्स भी हमको याद दिलानी पड़ती हैं। इस बिल्कुल सिमिलर है। और हमारी जो स्पिरिचुअल चीज़ें हैं ना, रिलीजियस भी हैं, उसमें जो चीज़ें ये देवी देवताओं के नाम हैं, अष्ट शक्तियाँ हैं, ये सब सिंबॉलिक हैं। तो हनुमान जी का सिंबॉलिक हमारा सबकॉन्शियस माइंड है, बहुत सारे ट्रेट्स मैच हो जाएंगे, आप समझ के पढ़ के देखिएगा। तो 99% लोग ये जानते ही नहीं हैं, वो बस हनुमान जी की पूजा करते हैं, लेकिन उन्हें ये नहीं पता कि उनसे कौन सा वरदान ले लेना है, मतलब उनको किस तरीके से यूज़ करना है, अपने सबकॉन्शियस माइंड को किस तरीके से यूज़ करना है। ये सिर्फ 1% लोग सीख गए हैं जो बहुत आगे हैं। अब वो पीछे मुड़कर नहीं देखते क्योंकि सफलता की इतनी ऊंचाई पर वो हैं। हमें भी बस उन्हीं को फॉलो करने लग जाना है। दृढ़ इच्छा होना ये तो अपने अंदर से आएगी। इच्छाएं और सपने सबके पास हैं, कोई उनको हवा देता है, कोई उनको बुझा देता है। तो अगर आप अपनी इच्छाओं को, सपनों को हवा देंगे तो आपको खुद ब खुद वो दिशा, वो रास्ता मिलेगा जहां आप उन सपनों को पूरा करके पहुंच पाएंगे। तो हमें सबकॉन्शियस माइंड की पावर को समझना है, पढ़ना है, वीडियोस भी देखने हैं और लोगों से बातचीत करके इस पावर को डेवलप करते जाना है ताकि हम अपनी कामयाबी की सीढ़ी चढ़ सकें और 99% से निकलकर हम 1% वाली कैटेगरी में शामिल हो जाएं। Thank you.